नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में कई अहम खबरें हैं, वीडियो को पूरा सुनिएगा। तो सबसे पहले हम शिक्षक भर्ती की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों में सवा लाख पद खाली हैं। 2018 से कोई भर्ती नहीं हुई। 2018 में उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती हुई थी, जिसमें अभी भी एक नंबर से पास होने वाले छात्रों की ज्वाइनिंग होनी है। तो ऐसे में जो सवा लाख पद खाली हैं उनको भरने के लिए छात्र अब कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा चुके हैं। High court में उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया है और 2015 बैच में बीटीसी करने वाले जौनपुर के इंदु भाल तिवारी व एक अन्य की ओर से दायर याचिका में कहा गया है कि निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार 2009 में स्कूलों में शिक्षकों के 10% से अधिक पद रिक्त होने पर व्यवस्था दी गई है, लेकिन 2018 के बाद शिक्षक भर्ती नहीं आने के कारण वर्तमान में कई जिलों में 25% से अधिक पद खाली हैं। जो पद सृजित हैं पाँच लाख अस्सी हज़ार चौरासी पद उत्तर प्रदेश में सृजित हैं और कार्यरत नियमित अध्यापकों की संख्या चार लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ चौरानवे है। यह साफ है कि नियमित शिक्षक शिक्षकों के एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ नब्बे पद खाली हैं। तो इन पदों को भरने के लिए ही छात्र छात्रों ने अब कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। देखना है कि अब ये शिक्षक भर्ती कब आती है। एसएससी ने सीएचएसएल 2021 के लिए जो परीक्षा कराई है उसमें 6013 पदों पर भर्ती की जाएगी। अनारक्षित वर्ग में दो हज़ार आठ सौ निन्यानवे, ओबीसी में एक हज़ार चौंतीस, एससी में नौ सौ उन्यासी, एसटी में चार सौ छाछठ, जबकि ईडब्ल्यूएस में छः सौ पैंतीस पदों पर भर्ती होगी। इसमें पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट के सर्वाधिक पद होते हैं और इन दोनों में से कौन सा पद अच्छा होता है इसके बारे में अगली वीडियो में बताया जाएगा। सीजीएल 2023 में पचहत्तर हज़ार पचहत्तर सौ पदों के लिए आवेदन शुरू हो गया है। सीजीएल की वैकेंसी में कोई भी ग्रेजुएट, कोई भी ग्रेजुएट जिसने बीए, बीएससी, बीकॉम कर रखा हो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। केंद्रीय विभागों में अधिकारी की वैकेंसी होती है, ये अधिकारी आप बनेंगे केंद्र सरकार के विभागों में, तो अच्छी वैकेंसी है। और यहाँ पर अब आपको ध्यान देना है कि सीजीएल जैसी चीज़ में भी आपको अप्लाई करना है, तो जो भी ग्रेजुएट है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन, ऑनलाइन आवेदन आज से शुरू हुआ है। सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे भी आप जाके देख सकते हैं, इसका लिंक वहाँ पर भी दिया गया है। बारहवीं के छात्र मुगलों का इतिहास नहीं पढ़ेंगे। उनके सिलेबस से दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की पाठ्य पुस्तकों का उससे जो है मुगलों का जो इतिहास है उसको हटा दिया गया है।
एक अच्छी न्यूज़ है छात्रों के लिए कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए उप सचिव को शासन ने उनको सेवा विस्तार दे दिया है। यूपीएचईएससी की तरफ से 1017 पदों पर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए ऑलरेडी आवेदन हो चुके हैं और इसके लिए अभी तक परीक्षा नहीं कराई गई है। आवेदन प्रक्रिया 2022 अगस्त में शुरू हुई थी और परीक्षा की डेट नहीं घोषित की गई है। वहीं उच्च शिक्षा के उप सचिव कैलाश नाथ राम की ओर से सोमवार शाम आदेश जारी किया गया कि तत्काल प्रभाव से डॉक्टर शिवजी मालवीय को उच्च शिक्षा सेवा आयोग की विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत परीक्षा की समस्त कार्रवाई पूरी होने तक उप सचिव के पद पर पुनः प्रतिनियुक्ति के लिए तैयार तैनात किया जाता है। तो एक ये अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के जो छात्र हैं जिन्होंने फॉर्म भरा हुआ है उनके लिए कि अब परीक्षा जो है ये आपकी होगी और शासन भी इस पर गंभीर है इस परीक्षा को करवाने के लिए। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में जीएस का जो पोर्शन आता है उसके लिए CP SMART CLASSES पे वीडियो कोर्स है और इसकी टेस्ट सीरीज भी है, तो जो छात्र ज्वाइन करना चाहते हैं वो ऐप को डाउनलोड करके ज्वाइन कर सकते हैं। पीसीएस 2023 के लिए आवेदन अब 10 अप्रैल तक लिए जाएंगे। पीसीएस के एक सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 3 मार्च से शुरू हुई है और परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि जो 3 अप्रैल और आवेदन की अंतिम तिथि 6 अप्रैल निर्धारित की गई थी। आयोग के उप सचिव विवेक कुमार श्रीवास्तव के अनुसार बैंक की साइट अनुश्रवण में होने के कारण अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए आयोग ने परीक्षा शुल्क जमा करने और आवेदन करने की अंतिम तिथि बढ़ाने का निर्णय लिया है। तो जो छात्र अभी भी अप्लाई ना किए हों वो तुरंत जाके इसमें अप्लाई कर दें। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।